Hello everyone, welcome to the class guys. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सभी बच्चे बहुत अच्छे होंगे। आज हम इस वीडियो में Current Electricity के जो previous year questions कर रहे हैं उसका सेकंड पार्ट लेकर के आए हैं आपके लिए। सभी बच्चे इस previous year question series को फॉलो करें, because इसके अंदर जो हमने क्वेश्चंस दिए हैं ये आपको डायरेक्टली आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। क्लियर है? इसके साथ साथ आप लेट मत हो जाना। मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि हमारा जो सैंपल पेपर है एडुकार्ट का physics Sample paper, इसको आप ज़रूर से प्रैक्टिस करें। इसको ऑर्डर करने की जो लिंक है ये मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। तो जो बच्चा सैंपल पेपर को बढ़िया से प्रैक्टिस करेगा पीवाईक्यूज के साथ साथ, उस बच्चे के जो मार्क्स हैं वो बहुत अच्छे आने वाले हैं। क्लियर है? आप लेट मत होना, बस इतना ही कहना चाह रहा हूँ। सैंपल पेपर को ऑर्डर करने की जो लिंक है ये इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएगी। क्लियर है? बाकी जो फीचर्स है मैं आपको कई बार वीडियोस में बता चुका हूं, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगी इससे। जो बच्चा PYQ प्लस सैंपल पेपर कर लेगा उस बच्चे के सारे क्वेश्चन ऑलमोस्ट जो है आपके एग्जाम में फंस जाएंगे। ठीक है, चलिए तो ज़रूर से एक बार इसको ऑर्डर कर लेना। चलिए अभी हम सबसे पहले आ जाएंगे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आज के इस क्लास का। तो भाई देखो, इस क्वेश्चन को 2023 में सीबीएसई ने पूछा। क्या कहा जा रहा है इस क्वेश्चन में कि एक सेल है जिसकी ईएमएफ है ई, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस से आर कनेक्टेड है, करंट इसमें आई फ्लो हो रहा है, है ना। तो आपको इंटरनल रेजिस्टेंस के लिए फॉर्मूला बताना है। देखो, जिस बच्चे को इंटरनल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला याद होगा वो बच्चा इसका आंसर दे देगा। तो चलिए आप चेक करो, बताओ जरा इसका क्या आंसर है आपके हिसाब से। अब तो एग्जाम आ ही गए, बताओ जरा इसका आंसर क्या होने वाला है। क्या आपको याद है कि नहीं है? हाँ, और कमेंट सेक्शन में बताना, हाँ सर मुझे याद था फर्स्ट वाले का आंसर, बताओ जरा सही है। तो यहाँ पे देखो एक्चुअल में क्या है, इसका जो सही आंसर है वो ये होता है E upon V minus one upon one into R, ये है इसका सही आंसर। तो क्या ये कहीं पे मिल रहा है? हाँ जी भाई, तो ये हमारा जो सही आंसर है वो डी हो जाएगा। ये आपसे इस फॉर्म में भी कई बार लिख करके दे सकते हैं। ये इंटरनल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। इस क्वेश्चन में देखो क्या दिया हुआ है, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है, बट देखते हैं जरा क्या लिखा हुआ है। एक स्टोरेज बैटरी है कार की जिसका ईएमएफ है ट्वेंटी वो, ट्वेल्व वोल्ट और इंटरनल रेजिस्टेंस 0.4 ohm. Maximum current that can be drawn from the battery is. देखो कभी भी आपको ऐसा क्वेश्चन मिले तो आपको हमेशा याद रखना है कि ईएमएफ या मैं कहूँ कि करंट का फॉर्मूला क्या होता है, वैसे होता है V upon R, ठीक है, लेकिन ईएमएफ दिया है ना हमें, तो ईएमएफ वाले केस में करंट का फॉर्मूला होता है capital R plus small R. ये एक्सटर्नल रेजिस्टेंस, ये internal resistance, EMF upon total potential difference, ठीक है, sorry EMF upon total resistance, ठीक। तो अभी देखो याद रखिए फॉर मैक्सिमम करंट, अगर हम बात करते हैं मैक्सिमम करंट की, तो मैक्सिमम करंट वाले केस में हमेशा याद रखिए कि एक्सटर्नल रेजिस्टेंस जितनी कम होगी, आप भी सोचो एक्सटर्नल बैटरी के बाहर वाली जो रेजिस्टेंस है ये जितनी कम होगी उतना ही ज्यादा करंट आपको मिलेगा। सर बैटरी के अंदर वाली क्यों नहीं? क्योंकि बैटरी के अंदर वाली जो रेजिस्टेंस है ये इलेक्ट्रोलाइट और नॉर्मल टेम्परेचर इन सारी चीज़ों पर डिपेंड करता है, तो इंटरनल रेजिस्टेंस ऑलमोस्ट फिक्स होती है, ठीक है, किसी भी सेल के लिए। क्लियर है ना? फॉर मैक्सिमम करंट, तो आर की वैल्यू अगर जीरो हो गई तो हमें मैक्सिमम करंट मिलेगा। क्लियर है? तो मिनिमम से ज्यादा और क्या कम, मिनिमम में जीरो से ज्यादा और क्या कम हो सकती है? नहीं हो सकती ना। तो आर की वैल्यू अगर जीरो है तो हमें मिलेगा मैक्सिमम करंट, तो ये बन जाएगा ई अपॉन आर, तो ये बन गया I max. ठीक, इसके बाद ये 12 वोल्ट दिया है, ये आपको 0.5 एम्पियर दिया है, सॉल्व करेंगे तो 30 एम्पियर आंसर आ जाएगा। क्लियर है? तो यहां से आंसर बन गया और यहां पर आपको जरूरी कॉन्सेप्ट मिल गया कि मैक्सिमम करंट कभी भी पूछे तो आपको इस तरह से आर की वैल्यू को जीरो रख देना है, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस। क्लियर? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या क्या दिया जा रहा है यहाँ पे? यहाँ पर क्वेश्चन में कहा जा रहा है किरचॉफ के फर्स्ट रूल और सेकंड रूल की बात करी जा रही है। इसमें आपको चार ऑप्शन दे दिए कि फर्स्ट और सेकंड रूल किस प्रिंसिपल पर बेस्ड है। तो आपको यहाँ पर देखना है कि किरचॉफ का जो फर्स्ट रूल है ये कंजर्वेशन ऑफ चार्ज पर बेस्ड है, ठीक, और second rule conservation of energy पर बेस्ड है। ठीक, तो first rule conservation of charge, second rule conservation of energy, तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 43 पर। अब इस 40 या नेक्स्ट क्वेश्चन जो भी अपना नंबर चल रहा है उसको अपन को ध्यान देना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये आपके सीबीएसई ने 2021 में टर्म वन के एग्जाम में पूछा था। क्लियर? क्योंकि 2021 में दो टर्म्स में कोविड के कारण दो टर्म्स में पेपर हुए थे, है ना, टर्म वन एंड टर्म टू। देखो क्या दिया जा रहा है कि दो सोर्स हैं जिनका ईएमएफ इक्वल है, ठीक, ये सीरीज में कनेक्ट करे गए। This combination is in turn connected to an external resistance capital R. The internal resistance of two sources R1 and R2, if R2 is greater than R1, पहले जो कहा गया है उसको हम ड्रॉ कर लेते हैं। क्लियर? देखो ऐसा कहा जा रहा है कि हमारे पास दो सेल हैं, दोनों सेल की कुछ इंटरनल रेजिस्टेंस होगी, ये एक और सेल है, इस सेल की भी कुछ इंटरनल रेजिस्टेंस होगी। इसके बाद एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस लगा दी गई, ठीक ना। इसके बाद कहा गया कि यदि R2 की वैल्यू, जैसे इसको मान लेते हैं R1, इसको मान लेते हैं R2, इसका EMF E है, इसका EMF भी E है, क्योंकि यहां पर लिख करके दिया गया है इक्वल EMF। ठीक, जैसा कहा वैसा हमने ड्रॉ कर लिया। सबसे ज्यादा जरूरी बात है कि जैसा कहें वैसा ड्रॉ कर लो। उसके बाद हमें क्वेश्चन बहुत सही समझ में आता है। तो यहाँ पे क्या लिख दिया कि R2 की वैल्यू R1 से बड़ी है, ये भी दिया हुआ है।
दैट मीन्स जो पहली, दूसरी वाली सेल की इंटरनल रेजिस्टेंस है वो ज़्यादा है और पहली वाले की इंटरनल रेजिस्टेंस कम है। ठीक, चलिए इसके बाद क्या दिया हुआ है यहाँ पर, if potential difference across the source of internal resistance R2 is zero। क्या कह रहे हैं कि यदि इसका पोटेंशियल डिफरेंस, यदि इस वाले सेल का पोटेंशियल डिफरेंस, ईएमएफ नहीं का पोटेंशियल डिफरेंस मतलब V2 यदि जीरो हो जाए देन कैपिटल आर की वैल्यू क्या होगी, ये बताना है आपको। ये कैपिटल आर लगा है। ठीक, तो सबसे पहली चीज आप एक बार और समझें, दो सेल हैं, दोनों की इंटरनल रेजिस्टेंस R1 R2 है, R2 की वैल्यू R1 से ज्यादा है। इसके बाद कह रहे हैं एक रेजिस्टेंस कैपिटल आर लगी हुई है, तो अगर V2 की वैल्यू जीरो हो जाती है, लिखा है ना if potential difference across the source of internal resistance R2 is zero, यदि R2 के अक्रॉस यानी R2 जिस सेल के अंदर है उस सेल का पोटेंशियल डिफरेंस जीरो हो जाए तो कैपिटल आर की वैल्यू क्या होगी, क्लियर है, ये आपको बताना है। ठीक, चलिए तो आपको समझना है कि इस क्वेश्चन में आपको रेजिस्टेंसेस के, के बारे में बताया जा रहा है। क्लियर, तो चलो मैं ऐसे बोल सकता हूं कि E is equal to क्या होता है, V plus I R, ये होता है, V plus I R होता है। नाउ इसके बाद आप ये देखो कि E is equal to V plus I R होता है। ठीक है, तो अगर हम सेकंड वाले की बात करें, सेकंड का EMF है ये इतना, और अगर मैं ये कह रहा हूं कि इसका जो पोटेंशियल डिफरेंस अगर जीरो हो गया तो कितना बचा, I R बचा। तो यहां से अगर मैं ये कहता हूं कि स्मॉल are की, ये यहां पे लिख देता हूं are to, तो यहां से स्मॉल are to की जो वैल्यू है ये क्या आ जाएगी, ई अपॉन आई आ जाएगी। किसकी वैल्यू, are to की वैल्यू, क्योंकि ये सीरीज कॉम्बिनेशन है तो दोनों में ही कैसा करंट फ्लो होगा, दोनों में ही सेम करंट फ्लो हो रहा होगा आई। क्लियर। अच्छा, अगर हम बात करेंगे यहाँ पर R2 की वैल्यू तो हो गई, अगर मैं आपसे कहता हूं कि इस पूरी सर्किट में टोटल करंट कितना फ्लो होगा, क्लियर, तो आप यहां पर देखो पूरी सर्किट में टोटल करंट फ्लो होगा I is equal to, यहां पर समझिए एन ई, यहां पे लिख दिया मैंने टू ई, देखो दोनों सेल का EMF, total EMF upon total resistance, तो two E upon capital R plus ये capital R plus R one plus R two, R one plus R two, ये हमने रखा हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं कैपिटल आर की वैल्यू निकालनी है, तो मैं ऐसा भी कर सकता हूं कि यहाँ पर एक काम कर देता हूं, I is equal to, चलो ऐसा कर लेते हैं, यहां से अगर मेरे पास, अगर मैं ऐसा कर लूं कि I की वैल्यू निकालूं तो ये हो जाएगी E अपॉन are to और ये I, तो यहां पर इसको पुट कर सकता हूं E upon R two is equal to two E upon capital R plus R one plus R two, ठीक। तो यहां पर मेरे पास E से तो E कट जाएगा, one upon R two cross multiply कर देता हूं तो यहां पर R plus R one plus R two is equal to बन गया two R two, two R two, ठीक है। ध्यान से देखिए अभी क्या करेंगे, अभी यहां पर R one R plus R one is equal to two R two इस साइड जाएगा, मतलब ये are to इस साइड जाएगा तो टू are to में से are to घट गया तो यहाँ पे बचा are to. तो यहाँ पर जो are is equal to क्या आ गया, R two minus R one. External resistance की वैल्यू क्या आ गई, जब पोटेंशियल डिफरेंस इसके अक्रॉस जीरो हो जाएगा तो R two minus R one, और यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, ये आपको इसमें ध्यान रखना है, कंडीशंस मैंने आपको बता दी। क्लियर है, ठीक। तो जरूरत जैसे आप, आप चाहते तो यहाँ पे are to की वैल्यू भी पुट कर सकते थे तो आई से आई वाई कैंसिल हो जाता, ठीक है, बस इसमें और कुछ नहीं करना है आपको। तो अगर ये वाला केस बन जाता है कैपिटल आर वाला, आ, मतलब पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है तो कैपिटल आर की वैल्यू ये बननी चाहिए। क्लियर है, चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 41 हो गया, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं जरा इसको। इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, सिंपल सा क्वेश्चन है, आपसे वन मार्क क्वेश्चन में, ये भी टर्म वन में पूछा गया क्वेश्चन है, सीबीएसई ने 2021 में पूछा है। अच्छा, इस क्वेश्चन में क्या दिया जा रहा है कि we use alloy for making standard resistors because they have. हम अलॉय का इस्तेमाल करते हैं स्टैंडर्ड रेजिस्टेंस वायर बनाने के लिए क्योंकि उनके पास कौन सी प्रॉपर्टी होती है, तो याद रखो अलॉयज जो होते हैं इनकी रेजिस्टिविटी काफ़ी हाई होती है। कैसी होती है? हाई। और टेम्परेचर बढ़ने से इनकी रेजिस्टिविटी भले ही थोड़ी सी बढ़े लेकिन बढ़ती है। टेम्परेचर बढ़ने से जब रेजिस्टिविटी बढ़ती है तो हम इसको बोलते हैं positive thermal coefficient of resistance. ठीक है, तो आप यहाँ पर देखिए कि क्या यहाँ पर बताया जा रहा है। देखो तो इनकी low temperature coefficient of resistivity नहीं, high specific resistance, high temperature coefficient, low specific resistance, low temperature coefficient, low specific resistance. देखो लो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस दिया है, गलत हो गया। ठीक है, high temperature coefficient of resistance. देखो यहां पर क्या है कि वैल्यू बढ़ती तो है लेकिन थोड़ी सी बढ़ती है। मैंने क्या कहा, अलॉय जो होते हैं इनकी रेजिस्टिविटी ऑलरेडी काफी हाई होती है, ऑलरेडी काफी हाई होती है, तो टेम्परेचर बढ़ाने से जो रेजिस्टिविटी या रेजिस्टेंस है ये बढ़ती है, मतलब अल्फा जो है पॉजिटिव होता है, लेकिन ज्यादा बढ़ती है क्या? नहीं, क्योंकि ऑलरेडी बहुत हाई है। तो इसका मतलब ये हुआ कि low temperature coefficient of resistivity होता है इनका, और इनकी जो रेजिस्टिविटी है ये हाई होती है। रेजिस्टिविटी मतलब स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, ठीक। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा। क्लियर है, ये ए इसका करेक्ट आंसर है, ध्यान रखेंगे, और जो पॉइंट मैंने आपको बोला है उसको भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अभी इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है देख लेते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन है, ये भी देखो टर्म वन में पूछा गया क्वेश्चन है 2021 में। देखते हैं, देखो क्या दिया हुआ है, three resistors having R one and R two, R one R two and R three are connected to series in a battery. देखो क्या दिया जा रहा है, ध्यान समझेंगे। तीन रेजिस्टेंसेज हैं, three resistances R one R two and R three are connected in series to a battery. ये तीन रेजिस्टेंस बना देता हूं मैं, ये आर वन हो गई, ये are to हो गई, ये आर थ्री हो गई। एक बैटरी से कनेक्टेड है, ये बैटरी से कनेक्टेड है। आगे क्या लिखा है, R one carries current of two ampere. भाई साहब सीरीज में ये आर वन मान लो, ये are to मान लो, ये आर थ्री मान लो। ये बताओ ये आर वन किस में है, ये आर वन सीरीज में है, किस में है ये R one R two R three किस में है, सीरीज में। तो कह रहा है कि आर वन में टू एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है, इसका मतलब ये पूरी सर्किट में ही कितना करंट फ्लो हो रहा है, टू एम्पियर। कितना करंट फ्लो हो रहा है, टू एम्पियर। क्यों? क्योंकि सीरीज में जो करंट होता है वो सभी में सेम होता है, same current, same current, same current है ना, I is equal to two ampere, ठीक है। इसके बाद देखो क्या कहा जा रहा है, R two has a resistance of three ohm. यदि are to की रेजिस्टेंस थ्री ओम है, ठीक है। आगे दिया जा रहा है R three dissipates six watt power. R three में दिया है पावर कंजम्पशन कितना, six watt, power is equal to six watt. तो निकालना क्या है, then voltage across R three is, आपको आर थ्री के अक्रॉस कितना वोल्टेज जो है चेंज हुआ होगा ये निकालना है। देखो तो मैं सिंपल सी बात जानता हूं, यहां पर क्या दिया हुआ है एक्चुअल में, जब सीरीज कॉम्बिनेशन में करंट फ्लो होता है तो इसके अक्रॉस कुछ और पोटेंशियल डिफरेंस होगा, इसके अक्रॉस कुछ और पोटेंशियल डिफरेंस होगा V2, इसके अक्रॉस कुछ और पोटेंशियल डिफरेंस होगा V3। अब पोटेंशियल डिफरेंस का सिंपल सा फंडा होता है कि कितना पोटेंशियल डिफरेंस होगा, इसका फॉर्मूला होता है V is equal to I R. अब इसमें हमें पता है कि R की I की वैल्यू तो पता है कि भाई सब में टू एम्पियर है तो इसमें भी टू एम्पियर होगी, ठीक है, लेकिन हमें R की वैल्यू नहीं पता। अगर R की वैल्यू पता पड़ जाएगी तो काम बन जाएगा। तो आप यहाँ पर देखो कि power consumption for R three, थर्ड वाली रेजिस्टेंस आर थ्री के लिए power is equal to formula होता है आई स्क्वायर आर, ये फॉर्मूला लगाओ काम बन जाएगा। सिक्स वाट पावर कंज्यूम हुई है, करंट कितना फ्लो हो रहा है तो टू का स्क्वायर और आर की वैल्यू हमें निकालनी है, ठीक है। नाउ तो यहां से अगर मैं ये देखता हूं तो six by four is equal to ये हो गई आर थ्री की वैल्यू। इसके बाद बस कुछ नहीं करना अब मुझे, मुझे पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है आर थ्री के क्रॉस, तो V three is equal to I into R three. अब आर थ्री की वैल्यू मुझे मिल गई है, कितनी आर थ्री की वैल्यू, करंट की वैल्यू, करंट की वैल्यू है टू, आर थ्री की वैल्यू है सिक्स बाय फोर। बस यहां पर इसको हमने सॉल्व कर दिया तो देखो सिक्स टू जा ट्वेल्व और ट्वेल्व का डिवाइड करेंगे इससे तो V three is equal to three volt, three volt जो है इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस आ गया। क्या इसमें आंसर दिया है थ्री वोल्ट दिया है, तो बस यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मुझे बताना कि हाँ सर मैं भी इसको कर पाया। देखो अलग अलग तरीके से दिया है लेकिन कितना ही सिंपल क्वेश्चन है। तो वन मार्क क्वेश्चन जो आएगा सीबीएसई में ये एकदम सिंपल सा नॉर्मल सा छोटा सा क्वेश्चन आएगा, घबराओ मत। फॉर्मूला बताओ, इसमें सिर्फ प्रैक्टिस ही लगी है ना। अगर आप मेरे साथ प्रैक्टिस कर रहे हो तो इसका मतलब है अब अब अगर ऐसा क्वेश्चन या ऐसे थोड़ा बहुत मिलता जुलता थोड़ा बहुत घुमा करके पूछ लिया तो आप हंड्रेड परसेंट बना पाएंगे। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आ जाते हैं। अभी इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है जरा समझ लेते हैं। अच्छा भाई साहब, असर्शन रीजन तो अगले उसमें आएगा, इसमें आधे दिया हुआ। ये ट्वेंटी ट्वेंटी में पूछा गया क्वेश्चन है, देखते हैं क्या दिया हुआ है। देखो बताओ जरा, आप ही बताओ उसका आंसर क्या होगा, आप बता दो इसका आंसर आपको बताना है। कमेंट सेक्शन में इसका आंसर आप बताइए। एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है, मैं इसको एक्सप्लेन कर चुका हूं इसी वीडियो के स्टार्टिंग में। क्या दिया जा रहा है देखो, एक सेल है, एक सेल है जिसकी इंटरनल रेजिस्टेंस है आर। सेल ये बना देते हैं, ये सेल है, इंटरनल रेजिस्टेंस है आर। इसके बाद connected to an external resistance capital R, external resistance लगा दी कैपिटल आर। मैक्सिमम करंट कब मिलेगा बोलो जरा, मैक्सिमम करंट कब मिलेगा बताइए, क्या आंसर है इसका? ये आंसर है। तो आपने देखा ट्वेंटी ट्वेंटी में ऐसे आया, फिर अगली साल और घुमा के दे दिया, थोड़ा सा पलट के दे दिया, यानी कि सेम कॉन्सेप्ट है। क्लियर है? तो ये पीवाईक्यू सीरीज में आपका सारा का सारा काम हो रहा है। उम्मीद करूंगा आप सभी बच्चे इसको मन लगा करके देख रहे होंगे। ठीक, चलिए अच्छा अभी हम आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। असर्शन रीजन की बात करी जा रही है। क्या दिया जा रहा है असर्शन रीजन में? आप समझते हैं अगर दोनों सही हैं तो बी लगा दो, अगर दोनों सही हैं और दूसरा वाला स्टेटमेंट पहले को सही से एक्सप्लेन भी कर पा रहा है तो ए लगा दो, अगर अकेला असर्शन सही है रीजन गलत है तो सी लगा दो, दोनों ही गलत है तो डी आंसर लगा दो। क्लियर है ना? असर्शन में क्या दिया जा रहा है, किरचॉफ का first rule conservation of charge पे बेस्ड है, ये बात बिल्कुल सही है, इसमें गलत क्या है, बिल्कुल ठीक है। रजिस्टर जो होता है ये ओम्स लॉ को ओबे करता है, डायोड नहीं करता, ये बात भी बिल्कुल सही है, ठीक। लेकिन आप मुझे एक बात बताओ, क्या ये दोनों स्टेटमेंट कहीं मिल रहे हैं? हाँ, क्या इन दोनों का कोई आपस में लेना देना है? नहीं, दोनों स्टेटमेंट सही है लेकिन दोनों का आपस में लेना देना नहीं है। क्लियर है? मतलब आप ये मान के चलो कि अगर मैं ये कह दूं कि आज, अगर मैं ये कह दूं कि आज मंडे है, आज कौन सा डे है वैसे, आज आज सैटरडे है, ठीक है, तो आज सैटरडे है। अब मैं कह रहा हूं कि दूसरा स्टेटमेंट में ये कह दूं कि आज मुझे खाना खाना है, आज मुझे खाना खाना है, तो आप एक बात बताओ कि आज सैटरडे है ये अलग बात है, ठीक, और आज मुझे खाना खाना है ये बात भी सही है, लेकिन इन दोनों को लेना देना है क्या? नहीं। तो दोनों बात सही है लेकिन लेना देना दोनों का कुछ भी नहीं है। तो इसका मतलब है इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा? बी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। असर्शन भी सही है, रीजन भी सही है, लेकिन दोनों का एक दूसरे से लेना देना कुछ नहीं है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमें मिल रहा है काफी इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन मैं आपको बता दूं कम से कम सीबीएसई में चार से पांच बार रिपीट हुआ है। क्लियर है? अलग अलग तरीके से पूछा जाता है। देखो इस क्वेश्चन में क्या दिया जा रहा है, ध्यान से पढ़ेंगे। Two cells of EMF E1 and E2 and internal resistance R1 and R2 are connected in parallel with their terminals of same polarity. देखो यहाँ पर क्या दिया जा रहा है, obtain an expression for equivalent EMF, मतलब आपको यहाँ पर निकालना है इक्विवेलेंट ईएमएफ। कंडीशन देखो क्या बनाई जा रही है, यहाँ पर दो सेल्स हैं। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सीबीएसई के लिए कि ये बार बार मैं ये कह रहा हूँ चार से पांच बार तो आराम से ये पूछ लिया गया है, इनफैक्ट उससे ज्यादा ही होगा। क्लियर है? ये हमारे पास एक सेल है और ये दूसरी सेल है। इस सेल का ईएमएफ हमने क्या माना E1, और इस सेल का ईएमएफ हम मान लेते हैं E2। क्लियर है? नाउ इस सेल की इंटरनल रेजिस्टेंस है R1 और इस सेल की इंटरनल रेजिस्टेंस है R2। ये दोनों पैरेलल में कनेक्टेड है, दोनों सेम पोलैरिटी से कनेक्टेड है, जैसा कि क्वेश्चन में कहा गया है, पॉजिटिव से पॉजिटिव कनेक्शन है। अच्छा, अब आप यहां पर यह भी देख सकते हैं सेम पोलैरिटी से कनेक्टेड है। कोई भी सेल या कोई भी सेल अगर मैं बोल रहा हूं कॉमन टर्मिनल से कनेक्टेड है, दोनों के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा ये सेम होगा। क्लियर है? नाउ तो जैसे मान के चलो इस सेल E1 में से करंट आया I1 और यहां से जो करंट आया दैट इज I2, तो यहां पर जो करंट जाएगा that is I1 plus I2। Clear है? जो टोटल करंट I है ये क्या होगा, I1 plus I2। ठीक, जितना करंट आता है किसी सेल से बाहर उतना ही करंट उसमें वापस चला जाता है, है ना, कंजर्वेशन ऑफ energy. Clear है? नाउ इसके बाद आपको ध्यान रखना है यहां पर कि सबसे पहले आपको इक्विवेलेंट ईएमएफ निकालना है, तो पोटेंशियल डिफरेंस की हम बात कर लेते हैं लेट से। तो अगर मैं आपसे कह रहा हूं फर्स्ट सेल के अक्रॉस जो टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस है इसका फॉर्मूला क्या है, V is equal to E minus I R. Clear है? ध्यान से देखना, अभी पहली सेल है तो हमने बोला E1, दूसरी पहला जो सेल में करंट आ रहा है वो है I1 और यहां पर हो गया R1। अच्छा, आप ये भी समझते हैं कि जो ये दोनों कॉमन टर्मिनल से कनेक्टेड हैं, पैरेलल में पोटेंशियल डिफरेंस सेम होता है, है ना, तो यहाँ पर कॉमन पोटेंशियल आपको देखने को मिलेगा। तो मैं यहाँ पर बोल देता हूँ let's say this is V। Clear है? तो इस पॉइंट से मान के चलो ये पॉइंट हो गया ए बी सी डी, तो मैं इसको ऐसे ही बोल सकता हूं कि potential difference across A B is equal to V, और ये कितना हो गया, यहां से देखो वी ए बी बराबर है वी के, तो अगर मैं यहां से वैल्यू निकालना चाहता हूं I one की, तो I one की वैल्यू क्या होगी, I one की वैल्यू ये हो जाएगी वी, I one की वैल्यू ऐसे हो जाएगी, देखो I one are one इस साइड आ गया, ई वन माइनस we हो गया, I one की वैल्यू आ गई E one minus V upon E one minus V upon R one, ये I one की वैल्यू आ गई। सिमिलरली इसी प्रकार से अगर हम वैल्यू निकालना चाहें तो हमें I to की वैल्यू मिलेगी। Similarly I two is equal to कितना हो जाएगा, I two is equal to, ध्यान से देखिए, I to की वैल्यू हो जाएगी E two minus V upon R two, E two minus V upon R two. Clear है? ये वैल्यू हो गई। अब आप इसके बाद ये देखिए, क्योंकि ये पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होता है कि जो आई आई जो होता है that is equal to I one plus I two. आपने यहाँ पे क्या देखा कि जो आई है that is equal to I one plus I two. चलिए ठीक है, I is equal to I one की वैल्यू आपने क्या रखी यहाँ पे, E one minus V upon R one plus I two की वैल्यू क्या है, E two minus V upon R two. अगर हम यहां पर इसको सॉल्व करेंगे फर्दर तो आपको देखने को मिलेगा कि भाई इनका एलसीएम आएगा आर वन are to और इनको सॉल्व करने पे दोनों का क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो E1 में भी R2 का इंटू होगा माइनस we, इसमें भी R2 का इंटू होगा, यहां पर भी R2 का इंटू R1 का इंटू होगा E2 R1, और यहां भी R1 का इंटू होगा we are one. Clear है? इसके बाद हम क्या करेंगे कि इसको भेज देंगे इस साइड, तो ये आ गया I R one R two, I into R one R two. Clear? यहां पर बचा है E one R two plus E two R one इसके बाद देखिए कि यहां पर माइनस का we are to और माइनस का we are one, तो माइनस वी कॉमन आ गया दोनों, इसका माइनस और इसका माइनस कॉमन आगे बाहर निकल गया, माइनस का वी और अंदर बचेगा क्योंकि माइनस तो कॉमन आ ही गया, R two plus R one. Clear है। अब अगर मैं यहां से ऐसा करना चाहूं कि भाई V R one plus R two या R two plus R one एक ही बात है, ये माइनस का इस साइड लेके आए तो प्लस का हो गया। इसके बाद E one R two plus E two R one ये चल रहा है, इसको भेज दो इस साइड, इस साइड भेज दिया तो ये कितना हो गया, ये हो गया प्लस का कि माइनस का, माइनस का I R one R two. Clear है। अगर मैं यहां से बस वैल्यू निकालना चाहता हूं capital V terminal potential difference की, तो ये हो जाएगी E one R two plus E two R one upon R one plus R two, ये वैल्यू हो जाएगी। ये अपॉन में चला गया, अब ऑब्वियस सी बात है इस साइड जा रहा है, दोनों के अपॉन में जाएगा। यहां पर I one या simple I into R one R two upon R one plus R two, ये लिख लिया। ध्यान से देखो, क्या हम इस इक्वेशन को इससे कंपेयर कर सकते हैं? कंपेयरिंग, इसको कोई भी इक्वेशन नाम दे दो, comparing this equation V is equal to E minus I R. अगर आप इस इक्वेशन को कंपेयर करते हो तो आपको देखने को मिलेगा कि ये वैल्यू किसकी है, ये वैल्यू E की है। क्लियर। और ये तो I है, और ये वैल्यू किसकी है, ये वैल्यू इंटरनल रेजिस्टेंस की है। क्लियर। तो अगर आप इस इक्वेशन को कंपेयर करो तो आपको ये चीज समझ में आएगी कि इस इक्वेशन से जो नेट ईएमएफ हमें देखने को मिल रहा है वो कितना है। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप इसका आराम से। तो नेट ईएमएफ हमें देखने को मिल रहा है, ई नेट आपको यहां पर देखने को मिल रहा है E two R one plus E one R two upon R one plus R two. ठीक, इंटरनल रेजिस्टेंस अगर आपसे कहते हैं कि भाई इंटरनल रेजिस्टेंस निकालिए, तो इंटरनल रेजिस्टेंस कितनी हो गई, स्मॉल are की जगह क्या लिखा है, R one R two upon R one plus R two. Clear है। तो ये हो गया हमारा पिछले क्वेश्चन का कंप्लीट सॉल्यूशन। क्लियर है। इसमें आपसे कह दिया ऑब्टेन इक्विवेलेंट ईएमएफ निकालो। अगर आपसे कहता कि ऑब्टेन इंटरनल रेजिस्टेंस तो भी हम इसको इसी तरह से करते और यहाँ पर इंटरनल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला हमें ये निकल आता, नेट इंटरनल रेजिस्टेंस अगर निकालने को कहता तो। क्लियर है। ठीक है, उम्मीद करता हूं ये आपको समझ में आया होगा। हम अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखो क्या दिया जा रहा है, यहाँ पे समझेंगे बढ़िया तरीके से, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन भी आया हुआ क्वेश्चन है, ये कई बार रिपीट हुआ है, सेम टाइप का क्वेश्चन। देखते हैं जरा, यहां पर शायद डेट मेंशन नहीं हो पाई। देखो, a variable resistance capital R is connected across a cell of EMF capital E and internal resistance R। ठीक, अभी आप समझो कि आप इसका डायग्राम बताओ और मैं बता सकता हूं कि शायद आपने यहां पे गलती कर दी होगी। इसमें क्या दिया है, ड्रॉ ए सर्किट डायग्राम। ऊपर जैसा कहा जा रहा है उसका सर्किट डायग्राम बनाओ, आपके पास टाइम है, सिर्फ इतना सा काम है। जैसा क्वेश्चन में कहा है आपको सर्किट डायग्राम बना देना, एक रेजिस्टेंस लगाओ, ईएमएफ लगाओ, इंटरनल रेजिस्टेंस लगाओ और बनाओ डायग्राम, बनाओ डायग्राम। पॉज कर लो वीडियो को, ठीक, पॉज करो वीडियो को, डायग्राम बनाओ। अभी भी कुछ बच्चों ने पॉज नहीं करा, वीडियो को पॉज करो फिर डायग्राम बनाओ, देखो कि क्या मैंने सही डायग्राम बनाया था। चलिए देख लेते हैं। तो इसमें कहा जा रहा है कि एक ये रेजिस्टेंस लगी है, एक बैटरी लगी है जिसका ईएमएफ है कैपिटल ई, और ये इंटरनल रेजिस्टेंस है आर। क्या आपने भी ऐसी डायग्राम बनाया था? क्या आपने भी ऐसी डायग्राम बनाया है? जिन बच्चों ने ऐसे डायग्राम बनाया है शाबाश, गलत डायग्राम है ये, क्योंकि इसमें क्या कहा है, क्योंकि इसमें क्या कहा है, इसमें ये कहा है वेरिएबल रजिस्टर, वेरिएबल रजिस्टर लगानी है, मतलब इस तरह से आप एक एरो लगाएं, इसको हमने दिखा दिया वेरिएबल रजिस्टर। बताओ कितने बच्चों ने ये एरो नहीं लगाया था? ये गलती है, आप कमेंट करके बताना कि हाँ सर मैंने भी ये गलत कर दिया था। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये तो हो गया ए का आंसर। ये छोटी छोटी चीजें ही होती हैं जो हम प्रैक्टिस करते हैं और प्रैक्टिस में ये हमें गलतियां पकड़ आ जाती हैं और फिर अपन जो है इसको बढ़िया से फाइनल एग्जाम में जब आ जाएगा तो इसको गलत नहीं करेंगे। इसके बाद देखो बी में क्या दिया हुआ है, हमने सर्किट डायग्राम तो उसका बना दिया। आगे देखो, plot the graph showing variation of potential drop across R as a function of capital R. देखो आपको ये देखो, जब भी ये यहां पर आ, मैं बोल रहा हूं, जब भी यहां से करंट फ्लो होगा तो ऑब्वियस सी बात है भाई पोटेंशियल चेंज होगा इसके अक्रॉस। तो आपको बस वही ग्राफ बनाना है कि पोटेंशियल में जो चेंज हो रहा है रजिस्टर के अक्रॉस। देखो आप हमेशा याद रखो, जब जब करंट के रास्ते में रुकावट यानी कि रेजिस्टेंस आती है, whether it is capacitor, inductor, resistor, है ना, तो हमेशा पोटेंशियल जो है चेंज होता है। तो आपको यहाँ पे इसके लिए ग्राफ बनाना है। यहाँ पे मैं लिख दिया कैपिटल वी और यहाँ पे लिख दिया मैंने कैपिटल आर। तो आप जानते हैं कि अगर आर छोटा, जितनी छोटी आर होगी, जितनी छोटी रेजिस्टेंस की वैल्यू होगी, पोटेंशियल जो है टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस उतना ही छोटा होगा, क्योंकि फॉर्मूला होता है आई इंटू are. तो अगर मैं ऐसा बोल रहा हूं, अगर मैं ऐसा बोल रहा हूं कि देखो ये ग्राफ कुछ इस तरीके का बनेगा, इस तरह ये ग्राफ है, ये ग्राफ में क्या बताया जा रहा है, रेजिस्टेंस जीरो है तो पोटेंशियल ड्रॉप या पोटेंशियल चेंज भी जीरो है। फिर उसके बाद रेजिस्टेंस आप बढ़ा रहे हैं, पोटेंशियल चेंज भी बढ़ रहा है, लेकिन एक टाइम आने के बाद जो चेंज इन पोटेंशियल है ये कैसा हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा, क्योंकि जितना सेल का ईएमएफ होता है उससे ज्यादा पोटेंशियल चेंज कभी नहीं हो सकता सर्किट के अंदर। ठीक, तो ये आपका ग्राफ हो गया। तो ये एक टाइम पे सैचुरेट हो जाती है वैल्यू। इसके बाद पार्ट सी में क्या दिया हुआ है, at what value of capital R current in circuit will be maximum. ठीक, तो अपन यहाँ पे क्या लिख देंगे बताओ, उसका सिंपल सा आंसर देख रहे हो कितनी बार रिपीट हो रहा है same type of question. For maximum current, maximum current के लिए बताओ कैपिटल आर क्या होता है, जीरो होता है। ठीक, तो I max आपको कब मिल जाएगा, I max आपको मिल जाएगा ई अपॉन are पे। क्लियर है, उम्मीद कर रहा हूं समझ में आ रहा होगा। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अभी हम देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। वीडियो के एंड में आपको ये भी बताया जाएगा कि इसमें से कौन सा क्वेश्चन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट में क्वेश्चंस के आपको एक दो बताऊं कि भाई ये क्वेश्चन छोड़ के मत जाना बिल्कुल भी। ठीक, देखो अच्छा आ, देखो ऐसा है कि मैं आपको बताऊं, कोई भी सस्पेंस मुझे क्रिएट नहीं करना है, क्योंकि कुछ बच्चे अभी इस वीडियो को खत्म कर दें, कुछ बाद में। मैं चाहता हूं कि भाई सबका भला हो ही जाए, क्योंकि अपन को एंड तक नहीं रोकना है। अपन कोई ऐसा नहीं है कि भाई एंड तक रुके रहोगे तो मेरा कोई बहुत बेनिफिट हो जाएगा, आपका ही फायदा है एंड तक रुके रहोगे। तो मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाह रहा हूँ, जैसे कि आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना है। एक तो Kirchhoff law, Kirchhoff law first statement, statement और जो मतलब मैं कहूंगा फर्स्ट एंड सेकंड लॉ, ये कंप्लीट कर लेना है बहुत बढ़िया से। इसके बाद व्हीट स्टोन ब्रिज का derivation, Wheatstone bridge derivation, ये मैं आपको ऐसे क्वेश्चन बता रहा हूं जो 10-10 बार रिपीट हो गए, 10-10 बार, 10-10 बार रिपीट हो गए हैं। व्हीट स्टोन ब्रिज का डेरिवेशन हो गया एक। इसके बाद इक्विवेलेंट ईएमएफ जो हमने अभी निकाला, इसको छोड़ना नहीं है, 4-5 बार कम से कम रिपीट हो गया। किरचॉफ लॉ, व्हीटस्टोन ब्रिज। ठीक, तो आपको यहाँ पर ये ध्यान देना है कि ये डेरिवेशंस करने हैं जो मैंने अलग से वीडियोस में कराए हैं, मैं इसमें डेरिवेशन नहीं कराऊंगा, तो आपको ये अच्छे से कर लेना है, अच्छे से कर लेना है। ये तो हमने कर ही लिया, स्टेटमेंट पढ़ लेना है इसका। हाँ, इसमें व्हीटस्टोन ब्रिज में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ये मैं आपको जरूर अभी सिखाऊंगा। ये अलग अलग टाइप से क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके न्यूमेरिकल आते हैं, इसके न्यूमेरिकल आते हैं, अच्छे से करेंगे। आगे बढ़ जाएंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या दिया हुआ है, 2019, 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। देखो फिर से आ, नहीं, अलग से क्वेश्चन है, बिल्कुल अलग क्वेश्चन मिल रहा है कॉम्बिनेशन ऑफ सेल का। Under what condition will the current in a wire be same when connected in, under what condition will the current in a wire be same when connected in series and in parallel of n identical cells each having internal resistance R and external resistance capital R। देखो क्या दिया हुआ है, यहां पर दिया हुआ है कि n आइडेंटिकल सेल्स हैं, कितनी n सेल्स हैं। ये कॉम्बिनेशन ऑफ सेल का क्वेश्चन है, ये इसमें एन नंबर ऑफ सेल्स हैं, ठीक है। एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस लगा दी है, ये यहां पर एक सेल, दूसरी सेल, तीसरी cell, capital R, small R, small R, small R. जिन बच्चों ने मेरे साथ वन शॉट देखे होंगे, आपने कहीं भी पढ़ा हो, बस आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि करंट का फॉर्मूला क्या होता है। वो पूछ रहा है कि इसी प्रकार से आपने एक पैरेलल में भी कनेक्शन किया, एन नंबर ऑफ सेल्स उसमें भी लगी हुई हैं। पहले मैं आपको बता देता हूं कि लेट से ये हमने एक कनेक्शन और ले लिया, एक हमने एक कनेक्शन और ले लिया और इसमें इस प्रकार से कैपिटल आर, ये E, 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 R, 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 ये बना दिया। यहां पर भी कितनी सेल्स हैं, एन सेल्स हैं। तो करंट का फॉर्मूला क्या होगा, करंट का फॉर्मूला होगा इस वाले केस में total EMF upon total resistance. तो टोटल ईएमएफ कितनी हुई, N E upon total resistance कितनी है, ये सारी सीरीज में दो तीन, one R, two R, three R, four R, five R, N R. तो N R plus external resistance R, तो ये बन गया इसमें सीरीज में करंट का फॉर्मूला। इसके बाद क्या है, तो ये सीरीज में करंट का फॉर्मूला। पैरेलल में करंट का फॉर्मूला क्या है, पैरेलल में same total EMF upon total resistance. Now अभी देखो एक्चुअल में ये तीनों कनेक्टेड हैं कॉमन टर्मिनल से, पैरेलल में है, तो टोटल ईएमएफ कितना होगा, ई अपॉन टोटल रेजिस्टेंस में क्या आएगा, एक तो external resistance plus internal resistance. अब ये तीनों इंटरनल रेजिस्टेंस जो है पैरेलल में है, तो पैरेलल में फॉर्मूला क्या होगा, ये हो जाएगा आर अपॉन एन। इन सब का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे पैरेलल में, क्योंकि एन रेजिस्टेंस है तो ये बन जाएगा आर अपॉन एन। तो पैरेलल में जो करंट बनेगा that will be I P is equal to current in parallel, ये हो जाएगा एलसीएम वगैरह लेने के बाद N E upon N R plus R. देखो एलसीएम लेंगे, ये एन आर हो गया, ये आर हो गया, उसके बाद एन पलट जाएगा, ऊपर चला जाएगा। इसके बाद यहां पर as given in, as given क्या दिया जा रहा है कि करंट पैरेलल में और सीरीज में, इसमें क्या दिया गया है, what under what condition, किस कंडीशन में दोनों में सेम करंट फ्लो होगा। तो अभी क्या है, सेम करंट की कंडीशन क्या है, I S is equal to I P, current in series current in parallel बराबर रख देते हैं और देख लेंगे कि क्या रिजल्ट निकलने वाला है। That will be the condition for same current. I P की वैल्यू क्या है, करंट इन सीरीज की वैल्यू क्या है, देखिए जरा। तो करंट इन सीरीज की वैल्यू है N E upon N R plus capital R. इसकी वैल्यू क्या है, N E upon N R plus small R.
आफ्टर दिस यहां से कट गया, यहां पे बस क्रॉस मल्टीप्लाई होने के बाद ये बचेगा N R plus capital R is equal to, cross multiply कर लो, यहां वन बचेगा नहीं, कहोगे सर ये क्या कर दिया आपने, N R plus R is equal to N R plus capital R. यहां से देखो ये एन आर से N R minus R is equal to N R minus R, यहां पे बचा R is equal to small R. इसका मतलब है यदि सर्किट में कैपिटल आर और स्मॉल आर की वैल्यू जब बराबर हो जाएगी इन दोनों सर्किट में, तब हम ये मान लेंगे कि दोनों सर्किट में जो करंट है वो सेम फ्लो होगा, बराबर बराबर करंट फ्लो होगा। उम्मीद करता हूं ये आपको समझ में आया होगा। ये क्वेश्चन 2019 में 2019 में पूछा गया है। आप भी इसको खुद से भी ट्राई कर सकते थे, लेकिन मुझे ये भी विश्वास है कि आपने खुद से ट्राई नहीं करा। कुछ बच्चे होंगे जरूर से खुद से ट्राई उनने करा होगा। तो आपको मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में, हाँ सर मैं हूं, मैंने खुद से पहले आपसे पहले ट्राई करके देखा। वो अलग बात है क्वेश्चन का आंसर नहीं आया, लेकिन हाँ कुछ बच्चों ने बना भी दिया होगा। बना दिया तो बहुत बहुत बधाई, नहीं बना पाया तो इसको ध्यान रखना, आगे इस तरह का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आगे बढ़ जाएंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन समझेंगे। ये मैंने देखो पहले आंसर खुद से निकाल के देखा कि भाई आना चाहिए एक बार में आंसर। देखिए इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है इसको हम समझ लेते हैं एक बार। देखो किरचॉफ लॉ अप्लाई करना है, किरचॉफ लॉ अप्लाई करना है और उसके बाद आपको करंट की वैल्यू कैलकुलेट करना है 40 ओम एंड 20 ओम रेजिस्टर से। देखो मैं आपको इस डायग्राम को आराम से जो प्रॉपरली बना के दिखा देता हूं। ये पॉइंट ए है, ये डी है, ये ई है। आफ्टर दिस यहां पर बैटरी लगी हुई है, 40 वोल्ट बैटरी का वोल्टेज बताया गया। यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगी हुई है, हो सकता है आपको लाइट दिखाई दे रहा हो इसलिए मैं पूरा बना रहा हूँ। 10 ओम इसकी रेजिस्टेंस है। यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगी हुई है, 40 ओम इसकी रेजिस्टेंस है। यहाँ पर ये एक बैटरी कुछ इस तरीके से है, 80 वोल्ट इसका पोटेंशियल डिफरेंस है, 20 ओम इसकी रेजिस्टेंस है। अभी उम्मीद करता हूं सब कुछ आपको प्रॉपरली दिखाई पड़ रहा होगा। अब आपको यहाँ पे किरचॉफ लॉ अप्लाई करना है और फिर हम आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर आपको निकालना क्या है, यहाँ पर आपको निकालना है, जैसे मैं बता दूं, ये सही सब कुछ दिखाई समझ में आ रहा है ना। 40 ओम कर देते हैं हम इसको।
देखिए आपको यहां पर निकालना है कैलकुलेट द करंट, करंट निकालना है थ्रू 40 ओम एंड 20 ओम, मतलब इस 40 ओम से और 20 ओम से कितना करंट फ्लो हो रहा है। देखो बहुत सिंपल सी बात मैं आपको यहां पर बताना चाहूंगा कि सबसे पहले हमें करंट को डिस्ट्रीब्यूट करना होता है हमेशा किरचॉफ लॉ में, खुद से ही करंट डिस्ट्रीब्यूट करना होता है। तो हमेशा याद रखो, आप कैसे भी करंट को डिस्ट्रीब्यूट करो, आपके बुक में कैसे भी कराओ, सर ने कैसे भी कराया हो, हमें इससे मतलब नहीं है। हमें बस इस बात से मतलब है कि एक तो कोई लॉ ब्रेक नहीं होना चाहिए और आंसर सही आना चाहिए, रूल कभी ब्रेक नहीं होना चाहिए। तो देखो रूल क्या कहता है, रूल ये कहता है कि जिस बैटरी से जितना करंट निकलेगा वापस में उतना ही करंट भेजना है। मान लेते हैं कि ये मेरे पास पहली वाली बैटरी है, इसमें से करंट निकला I one, तो ये खुद से हमने डिसाइड किया इसमें से I one current निकला। ये मेरे पास दूसरी बैटरी है, इसके पॉजिटिव टर्मिनल से करंट निकलेगा आई टू, तो हमेशा याद रखो इसमें से आई टू करंट निकला है तो कैसे भी हो, लेकिन इसमें वापस से आई टू करंट जाना ही पड़ेगा, आई टू करंट जाना ही पड़ेगा। इस बैटरी से अगर I one current निकला है तो कुछ भी हो यहां पर I one current पहुंचेगा ही पहुंचेगा। देखिए जरा नाउ अभी सर आ, इस ब्रांच में कितना करंट आएगा, तो देखो सिंपल सी बात है, मैं बस इतना कहना चाहता हूं, मैं बस इतना कहना चाहता हूं कि ये I one आ रहा था, मान के चलो ये I one आ रहा था, इस I one में से I one में से ये I one आया, अब इसमें हमें हमें भेजना है आई टू, इसमें क्या भेजना है आई टू। तो ऐसा बोल रहा हूं कि I one ऊपर तक आ रहा था, I one में से आई टू निकल गया, I one आया, आई टू नीचे चला गया, इसका मतलब इसमें क्या पहुंचा होगा I one minus I two. यहां से आया I one minus I two, सोचो यहां से I one minus I two यहां मिला, I one minus I two यहां मिला, नीचे से पहुंचा प्लस का आई टू, कैंसिल हो गया तो ऊपर क्या जाएगा ओनली I one. तो इसका मतलब हमारा करंट डिस्ट्रीब्यूशन सही है। इसके बाद देखो हमने क्या करा, अभी हमें कुछ नहीं करना है, किरचॉफ लॉ अप्लाई करेंगे। अब किरचॉफ लॉ में क्या है कि जैसे आप एक एक चीज याद रखें, कुछ बच्चे कहते हैं कि सर ये गलत है, लेकिन मैंने आ, कुछ बच्चों का कमेंट आया था तो मैंने कम से कम उनको आ, चार बुक्स में अलग अलग साइन कन्वेंशन दिखाए थे, इसलिए साइन कन्वेंशन में परेशान ना हो। एक रूल ये कहता है, और ये ज़्यादातर लोग यूज़ भी करते हैं, कि आप करंट की डायरेक्शन में जा रहे हैं तो पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है, higher potential to higher potential to lower potential, तो आप माइनस साइन ले लेते हैं, हाँ आई इंटू आर. और अगर आप करंट के ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं तो आप प्लस साइन ले लेते हैं। बट मेरा जो रूल है जो मैं आपको बताता हूं, आंसर आपका आराम से आएगा, और साइन कन्वेंशन भी हम मेंशन कर देते हैं। और कई जगह पर मैं आपको, मैंने कुछ बच्चों को डाउट थे तो Telegram पर मैंने अलग अलग बुक्स के फोटो भी सेंड करे हुए थे कि देखो ऐसा कुछ नहीं है, आप आराम से साइन कन्वेंशन लें। तो रूल हम क्या बनाएंगे कि जो भी हमारी डायरेक्शन ऑफ कैलकुलेशन होगी, अगर हम उस डायरेक्शन में जा रहे हैं, बस इतना याद रखो, हमारी डायरेक्शन, मेरा रूल बस इतना कहता है कि हमारी डायरेक्शन डायरेक्शन और करंट की डायरेक्शन अगर सेम है, करंट अगर सेम डायरेक्शन में जा रहा है तो हम लेते हैं पॉजिटिव साइन, अदरवाइज लेंगे नेगेटिव साइन। बैटरी में आगे बढ़ते समय जो टर्मिनल पहले मिल गया उस टर्मिनल के हिसाब से मैं साइन ले लेता हूं, पॉजिटिव या नेगेटिव। बस ऐसे करो आप, कभी जो है आपका गलत नहीं होगा। देखिए सबसे पहले तो जैसे मान के चलो हम बात कर रहे हैं इन लूप, लूप कौन से लूप में, इन लूप हम बात कर लेते हैं A B C D A, A B C D A. आप अपने मेथड से कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो ए से बी तक जा रहे हैं, ए से बी तक हमने कौन सा लूप चुना, A B C D A, मतलब हम जाएंगे ए से बी, बी से सी, सी से डी, डी से ए। ये हमारे डायरेक्शन ऑफ कैलकुलेशन है। अब करंट भी अगर हमारी सेम डायरेक्शन में होगा तो पॉजिटिव साइन, नहीं तो नेगेटिव साइन। देखो अभी इसके बाद ए से बी तक जाते समय मेरे रास्ते में आ रही है पहले बैटरी, और बैटरी का जो पोटेंशियल, कौन सा टर्मिनल पहले पड़ रहा है माइनस, तो मैंने यहाँ पे ले लिया माइनस का 80, ठीक है, माइनस का 80 वोल्ट है, वोल्ट नहीं लिखूंगा, इक्वेशन में यूनिट नहीं लिखेंगे। आगे बढ़े ए से बी में करंट सेम डायरेक्शन, करंट भी जा रहा है ए से बी और हम भी जा रहे हैं ए से बी, तो हमने देखा कि हमारे रास्ते में आया 20 ओम, तो आई इंटू are करेंगे तो 20 इंटू करंट कितना है I one, ठीक। बी से सी में कोई रेजिस्टेंस नहीं है, कुछ नहीं लिखना। सी से डी में आएंगे तो हमें पता है करंट आ, आ रहा है सी टू डी और हम भी जा रहे हैं सी टू डी। इसमें करंट कितना है, इसमें करंट है इसलिए हमने प्लस साइन लिया है, दोनों की सेम डायरेक्शन। इसमें कर, इसमें रेजिस्टेंस है 40 और करंट जा रहा है I one minus I two. Loop D तक पहुंचे, डी से वापस ए में पहुंचे, हमने देखा किरचॉफ लॉ ये कहता है कि एक क्लोज लूप में sum of all change in potential difference, जहां जहां पोटेंशियल डिफरेंस चेंज हो रहा है अगर हम उस सब का सम करेंगे तो वो सम जीरो आना चाहिए। कैसा भी क्वेश्चन आ जाए आपको बहुत ज्यादा ही कॉम्प्लेक्स या बहुत रिजिड कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि एग्जाम में टाइम भी जो है मैटर करता है और एग्जामिनर आपको ऐसा ही क्वेश्चन देगा। ठीक है, आगे हम बढ़ेंगे और यहां पर देखेंगे कि इसको इक्वेशन को सॉल्व करने पे हमें कितना मिलता है। देखते हैं, माइनस का 80 आ रहा है, प्लस का 20 I one plus forty I one minus का 40 I two is equal to zero. Minus का 80 और यहां पे प्लस का 60, 20 I one plus twenty I sixty I one और ये माइनस का 40 I two is equal to zero. यहां से अगर मैं 10 या मैं कहूं 20 को मैं कॉमन निकाल लेता हूं तो यहां पे बचेगा माइनस का 4, यहां बचेगा प्लस का 3 आई वन, यहां बचेगा माइनस का 2 आई टू और ये हो जाएगा 0। अगर मैं यहां पर ऐसा देखूं 3 I one minus two I two is equal to minus का 4 इस साइड जाके प्लस का 4 हो जाएगा। दिखाई पड़ रहा है आपको? इसको मैं बना लेता हूं इक्वेशन नंबर 1। अभी हम अगले लूप में वर्क करेंगे तो इन लूप, कौन से लूप में वर्क कर लें, इस लूप में D C F E D, D C F E D, D C F D C F E D. अब देखो डी से सी जाएंगे, डी से सी, तो हम जा रहे हैं डी टू सी और करंट जो है, करंट जा रहा है सी टू डी, इसलिए मैं लूंगा यहाँ पे माइनस साइन। तो 40, कितना करंट जा रहा है इस 40 ओम वाली रेजिस्टेंस में, I one minus I two. Clear है। इसके बाद क्या है, इसके बाद आप क्या करेंगे, यहां पर डी से सी आ गए, अब हम जाएंगे सी टू एफ, लेकिन कोई भी रेजिस्टेंस नहीं इस रास्ते में, तो कुछ नहीं लिखना। एफ से ई तक आएंगे, तो एफ से ई आते समय हमारे रास्ते में आई 10 ओम रेजिस्टेंस, तो 10 ओम रेजिस्टेंस हम भी जा रहे हैं एफ टू ई और करंट भी जा रहा है एफ टू ई इस ब्रांच में, तो 10, कितना करंट है इसमें आई टू। इसके बाद आगे हम बढ़े और माइनस का 40, माइनस का 40, क्यों? क्योंकि आगे बढ़ते समय बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल आया। इसके बाद हम इक्वल टू लिखेंगे जीरो, सारा लूप हमारा ई से डी तक पहुंचते समय कंप्लीट हो गया। नाउ अभी इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो माइनस का 40 आई वन प्लस का 40 आई टू प्लस का 10 आई टू माइनस का 40, तो इस साइड भेज देंगे तो प्लस का 40 हो जाएगा। यहां पर माइनस का 40 आई वन और प्लस का, अच्छा माइनस का 40 आई वन प्लस का 50 I two is equal to 40। 10 common ले लेंगे तो यहां पे बचेगा माइनस का 4 आई वन प्लस का 5 I two is equal to 4। 10 common लेने के बाद ये बन गई इक्वेशन नंबर सेकंड। अभी अगर हम दोनों इक्वेशन में क्या कर दें, दोनों इक्वेशन को अगर आमने सामने रख दें, एलिमिनेशन मेथड लगाएं। Now from equation first and second, first और सेकंड इक्वेशन, फर्स्ट एंड सेकंड, अब आप दोनों इक्वेशन सॉल्व कर लोगे तो I one I to की वैल्यू आपको मिल जाएगी, दोनों ब्रांचेस में करंट मिल जाएगा। देखिए तो कैसे सॉल्व करेंगे, फर्स्ट इक्वेशन में क्या लिखा है, three I one minus two I two is equal to four. अगर आप मुझसे दूसरे मेथड से कर रहे हो तो भी आप बताना कि सर हाँ सर आंसर मिल रहा है नहीं मिल रहा है। माइनस का फोर आई वन प्लस का five I two is equal to four, ये जा रहा है। अभी क्या करेंगे आप यहाँ पर एक काम करो, ऊपर कर दो फोर का मल्टीप्लाई और नीचे कर दो थ्री का मल्टीप्लाई। ऐसा करने पे जो इक्वेशन बनेगी हमारे पास वो कुछ इस तरीके से हो जाएगी, twelve I one, twelve I one minus का eight I two is equal to sixteen, minus का ट्वेल्व आई वन प्लस का fifteen I two is equal to twelve. Solve करने पे या तो जीरो आ गया, यहाँ पे बचेगा seven I two is equal to, add कर रहे हो ट्वेंटी एट, तो आई टू की वैल्यू आ गई फोर एम्पियर। आई टू की वैल्यू कितनी आ गई, फोर एम्पियर। इसी को आप फर्दर सॉल्व कर दो, मैं सॉल्व कर चुका हूं और सॉल्व करने के बाद मुझे यहां पर मिला कि आई वन की वैल्यू भी यहां पर आ जाएगी फोर एम्पियर।
तो आप यहां पर देखो कि I1 की वैल्यू 4 एम्पियर, तो इसका मतलब है इस 20 ओम के अक्रॉस कितना करंट फ्लो हुआ, 4 एम्पियर, ठीक, फाइनल आंसर। इसके अक्रॉस भी कितना करंट फ्लो हो रहा है, 4 एम्पियर। इस ब्रांच में कितना करंट फ्लो हो रहा है, 0 एम्पियर, मतलब इस ब्रांच में कोई करंट जा ही नहीं रहा है। I1 माइनस I2, क्योंकि पूछा था ना 40 और 20 के अक्रॉस आपको करंट निकालना है, तो इसका मतलब यह है कि इसके अक्रॉस 4 एम्पियर, इसके अक्रॉस 0 एम्पियर करंट जा रहा है, दैट्स ऑल। इस तरीके से हमने किरचॉफ लॉ लगा के सॉल्व करा। इस टाइप के और भी क्वेश्चन हमारे PYQ में है, बट मैंने उनको नहीं लिया है क्योंकि आपको सेम मेथड को अप्लाई करना है और आंसर निकालना है। उम्मीद करूंगा ये आपको समझ में आया होगा, स्क्रीनशॉट ले लेना है इसका, ये आपके काम आएगा। आगे बढ़ जाते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफी इंपॉर्टेंट टाइप है। सीबीएसई ने 2015 2015 में पूछा हुआ है, अब ये फिर से आ सकता है इस टाइप का क्वेश्चन। तो आप देख रहे हो कि कोई बहुत खतरनाक क्वेश्चन नहीं पूछे जा रहे हैं, आराम आराम से आपको सब कुछ आ जाएगा। इसके बाद देखिए आप कि यहां पर, यहां पर ये 4 वोल्ट, 4 वोल्ट की बैटरी लगाई हुई है एक, और यहां पर क्या पूछ रहा है, calculate the current drawn from the battery. आपको इस सर्किट में करंट निकालना है कि करंट की वैल्यू क्या है। अभी देखिए, तो इस क्वेश्चन में पहले तो आपको इस में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालो। करंट का फॉर्मूला होता है V अपॉन आर, तो V की वैल्यू दी है 4 वोल्ट, कैपिटल R की वैल्यू, इस सर्किट को सॉल्व कर लो, आंसर आ जाएगा। तो सबसे पहला काम हमें क्या करना है, सर्किट को सॉल्व करना है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालनी है। सबसे पहले आप ये देखो कि यहाँ पे कितने पॉइंट है, ए बी सी डी, 4 पॉइंट है, ठीक है। ज्यादातर क्वेश्चन इसी टाइप के होते हैं, इसलिए मैं डायरेक्ट इसको ऐसे बना रहा हूं, ए बी सी डी। आप देखिए यहां पर ए और बी के बीच में एक रेजिस्टेंस है जिसकी वैल्यू कितनी है, 1 ओम। यहां पर बी और डी के बीच में एक रेजिस्टेंस है जिसकी वैल्यू कितनी है, 5 ओम। इसके बाद बी और सी के भी देखो, बी और सी के बीच में एक रेजिस्टेंस है जिसकी वैल्यू कितनी है, 2 ओम, 2 ओम। ए और डी के बीच में एक रेजिस्टेंस है जिसकी वैल्यू कितनी है, 2 ओम। इसके बाद सी और डी के बीच में एक रेजिस्टेंस है जिसकी वैल्यू कितनी है, 4 ओम। उसके बाद कनेक्ट करा है, एक बैटरी लगी है। भाई साहब ये बन गया सिंप्लीफाइड सर्किट। अब इस सर्किट में क्या आपको व्हीटस्टोन ब्रिज जैसा लग रहा है? लग रहा है क्या? हाँ सर लग तो रहा है, लेकिन अगर आप इसमें डायरेक्ट व्हीटस्टोन ब्रिज की कंडीशन लगा देंगे तो आप बुद्धू कहलाएंगे, है ना। क्या आप चाहते हैं कि आप बुद्धू कहलाओ? नहीं चाहते। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले अगर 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 इसमें व्हीटस्टोन ब्रिज की कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होगी, हम चेक करके देखेंगे, तो इसको किरचॉफ लॉ से करना पड़ेगा। किरचॉफ लॉ से कैसे करते हैं? करना नहीं है। ये आई करंट गया, यहाँ पे आई वन करंट गया, यहाँ आई टू करंट गया, यहाँ पर आई वन में से कुछ करंट चला गया, I one minus I dash, ठीक, यहाँ पे चला गया, मान के चलो I I one sorry या मान लो कि यहां चला गया करंट I डैश, तो यहां आ गया I one minus I dash. ऐसे करना नहीं है, नीचे आए अपन, देखो यहां पर आ गया आई टू प्लस इसका I dash मिल गया तो I two plus I dash, फिर किरचॉफ लॉ अप्लाई करो और सॉल्व कर देंगे। बट इसमें ऐसा नहीं करना, पहले हमेशा चेक करना होता है कि क्या ये व्हीटस्टोन ब्रिज है सेटिस्फाइड कर रहा है कंडीशन को, बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज या फिर नहीं। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, बहुत सिंपल सा काम करते हैं। जो बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज की कंडीशन होती है वो ये होती है P upon Q is equal to P upon Q is equal to R upon S। इसके बाद यहां पर ये P है, ये Q है, ये R है, ये S है, ये बीच वाली जो है आर्म है, ये ब्रिज है। नाउ अभी आप भी देखिए, अगर P upon Q is equal to R upon S अगर आपका निकल के आ रहा है, इसका मतलब ये व्हीटस्टोन ब्रिज बैलेंस है, और बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज में ये बीच वाली ब्रांच नहीं होती, बस ये डराने और दिखाने के लिए होती है। तो P upon Q करेंगे क्या आएगा one by two, R upon S करेंगे क्या आएगा two upon four, two upon four को सॉल्व करने के बाद आएगा वन बाई टू। तो हमने देखा P upon Q का रेशो R upon S के रेशो के बराबर है। It means it means it is a balanced Wheatstone bridge. ये क्या है, बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज है, ठीक ना। अभी आपको याद रखना है यहाँ पे कि बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज है मतलब ये 5 एम्पियर 5 ओम वाली जो ब्रांच है वो उसमें है ही नहीं, तो ये बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज कुछ ऐसा बन जाएगा, ये यहां से, ये यहां से। इसके बाद नाउ तो ये अपने पास ब्रिज कुछ इस तरीके का बन गया। ये यहां से एक बैटरी लगा दी, देखिए यहां पर वन टू टू फोर, जो भी करंट यहां से आएगा वो दोनों में जाएगा, तो ये दोनों तो हो गए सीरीज में, सीरीज में रेजिस्टेंस हो जाती है ऐड, तो वन और टू हो गए थ्री, यहां से जो करंट जाएगा वो इन दोनों से जाएगा, तो ये दोनों भी हो गए सीरीज में, तो इन दोनों को जोड़ दिया तो कितना बचा टू और फोर सिक्स हो गया। बैटरी लगी है फोर वोल्ट की। इसके बाद दोनों को हमने सॉल्व करा पैरेलल में, इसके बाद ये वाला स्टेप हमें करना है, दोनों को सॉल्व करा पैरेलल कॉम्बिनेशन में रेजिस्टेंस निकाली, तो ये हो जाएगा थ्री सिक्स जा एटीन। सॉल्व करो भाई, पैरेलल कॉम्बिनेशन फॉर्मूला क्या होता है, R one R one R two upon R one plus R two, ये फॉर्मूला है पैरेलल कॉम्बिनेशन में रेजिस्टेंस सॉल्व करने का, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालने का। तो थ्री सिक्स जा एटीन अपॉन नाइन, तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितनी आ गई टू ओम। इसके बाद फॉर्मूला क्या है, क्या निकालना है, करंट, तो I is equal to V upon R, voltage इतना है तो करंट कितना आ गया टू एम्पियर। ये इसका फाइनल आंसर हो जाएगा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अच्छा याद रखो, आपसे पूछा जाता है कि व्हीटस्टोन ब्रिज सबसे ज्यादा सेंसिटिव कब होता है, बताओगे जरा व्हीटस्टोन ब्रिज सबसे ज्यादा सेंसिटिव क्या होता है, कब होता है? आपसे पूछा जाएगा state the condition when Wheatstone bridge is More sensitive, more sensitive balance Wheatstone bridge की कंडीशन तो ये है। तो आप इसमें याद रखेंगे, ध्यान रखने वाली बात यह है, इसको थोड़ा सा नीचे शिफ्ट कर देता हूं। When all four resistances, चारों रेजिस्टेंस कौन सी, P Q R S, are of same order, लगभग इनकी वैल्यूज अगर सेम होती है तो, अगर एग्जैक्ट सेम है तो, तो बेस्ट है, अगर इनकी वैल्यूज ऑलमोस्ट सेम होती है, सेम ऑर्डर की होती हैं, है ना, are of same order, then Wheatstone bridge is said to be sensitive. तो व्हीटस्टोन ब्रिज को कैसा कहा जाता है कि भाई ये व्हीटस्टोन ब्रिज सेंसिटिव है। ठीक, चलिए आगे हम बढ़ जाएंगे। 2015 क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या दिया जा रहा है, इसको देखते हैं। ये क्वेश्चन 2022 दिल्ली sample government sample question paper में ये आया हुआ है और काफी इंपॉर्टेंट टाइप क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में देखो क्या दिया जा रहा है आपको कि find out the magnitude of resistance capital X. आपको इस रेजिस्टेंस कैपिटल एक्स की वैल्यू मैग्नीट्यूड निकालना है when no current flows through the 5 ohm resistance. जब इस 5 ओम रेजिस्टेंस से कोई करंट फ्लो नहीं होता, तो भाई साहब इस 5 से कोई करंट फ्लो कब नहीं होगा? जब दो पॉइंट का पोटेंशियल जीरो होगा, यानी कि जब ये व्हीटस्टोन ब्रिज वाली कंडीशन बन रही है। क्यों? क्योंकि व्हीटस्टोन ब्रिज में ही इसमें कोई जो है करंट फ्लो नहीं होगा और कुछ स्ट्रक्चर भी पांच रेजिस्टेंसेस आ रही हैं और बीच में कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा, तो ये व्हीटस्टोन ब्रिज की बैलेंस कंडीशन है। ठीक, तो आप लिखेंगे since no current flows through, since no current flows through five ohm resistance, since no current flows through five ohm resistance, क्योंकि 5 ओम रेजिस्टेंस से कोई करंट ही फ्लो नहीं हो रहा है, thus bridge is balanced. तो ब्रिज कैसा है? बैलेंस्ड है। सर कैसे पता? आपने तो ये भी नहीं चेक करा कि यहां पर P upon Q is equal to R upon S का रेशियो सेम है। भाई साहब एक्चुअल में क्या है, बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज का मतलब होता है कि इन दोनों पॉइंट का पोटेंशियल सेम होना। अगर पोटेंशियल सेम है तो इसका मतलब ये हुआ कि इसमें कोई भी करंट नहीं आएगा और ये ब्रिज बैलेंस्ड है। ठीक, तो P अपॉन Q अब एक्चुअल में इसमें दिया नहीं है ना, P upon Q R upon S, तो P की वैल्यू दी नहीं है, वो तो निकालना है। तो इसमें हिंट दे दी कि भाई साहब ये ब्रिज बैलेंस्ड है क्योंकि फाइव फाइव ओम से कोई करंट फ्लो नहीं हो रहा। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, हम सिंपल से एक काम करेंगे, इसको हमने मान लिया P, इसको मान लिया Q, इसको मान लिया R, इसको मान लिया S। ठीक, नाउ तो P upon Q X upon two is equal to R upon S eighteen upon six, X by two is equal to one by three.
sorry is equal to three, तो x की जो वैल्यू आ जाएगी that will be six ohm, six ohm value आ जाएगी। अब आप जो है यहाँ पर सिक्स अगर पुट कर देते हैं तो six by two is equal to eighteen by six, answer आ गया थ्री थ्री। बस ये आपका जो है क्लियर हो गया। तो इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एक आध कोई एडिशनल पॉइंट दे देंगे, जैसे इसमें दिया है ना सी और बी पॉइंट दिया था, बी और ए पॉइंट दिया जो मैंने गायब कर दिया, उसमें बस यही दिया था what is Wheatstone bridge. अगर ये लिख दिया कि what is what is Wheatstone bridge तो क्या लिखोगे, तो आप लिखेंगे कि Wheatstone bridge is a is an arrangement of, ये कोई डिवाइस नहीं है, is an arrangement of four resistances out of which four resistances connected in the form of, किस फॉर्म में कनेक्टेड है, connected in the form of quadrilateral, quadrilateral के फॉर्म में कनेक्टेड हैं, connected in the form of quadrilateral. Out of four resistances, out of which one resistance is unknown, एक रेजिस्टेंस क्या है, अननोन, ठीक। अच्छा, इसमें फिफ्थ रेजिस्टेंस इज, बस ठीक है, फिफ्थ रेजिस्टेंस तो गैल्वेनोमीटर की होती है, वो हम बैलेंस पॉइंट चेक करने के लिए यूज करते हैं, बस इतना आपको लिखना है। ये हो गया, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको मिल रहा है ये देखो, ये सिंपल सा क्वेश्चन है, आया हुआ क्वेश्चन है बट इंपॉर्टेंट है, और ये 2014 में पूछा गया। शायद आपको नीचे क्या लिखा हुआ है ये दिखाई नहीं पड़ रहा होगा, बट ये 2014, 2014 में, आ, 2014 में पूछा गया क्वेश्चन है। क्या दिया हुआ है जरा ध्यान से देखते हैं। एक सेल है जिसका ईएमएफ है E, इंटरनल रेजिस्टेंस है R, connected across a variable resistance capital R. Plot a graph showing variation in terminal voltage V of cell versus current using the plot show the EMF of cell and internal resistance can be determined. देखो आपको बस इतनी सी बात इसमें बतानी है कि एक आपके पास ग्राफ बनाना है, एक सर्किट है जिसमें एक्सटर्नल रेजिस्टेंस लगी हुई है, वेरिएबल रेजिस्टेंस लगी हुई है, तो आपको इस ग्राफ बनाना है E versus I, plot a graph showing voltage versus current. तो यहां पर हमने दिखा दिया V और यहां दिखा दिया हमने I, और इसके बाद ये बना है E। तो आपको जो भी ग्राफ बनाना होता है, E मतलब maximum value of terminal potential difference, इस तरह ग्राफ बनता है दोनों के बीच में, इस तरह का ग्राफ बनता है। और इस ग्राफ का जो स्लोप होता है, इस ग्राफ का जो स्लोप होता है, slope of this graph, of this graph gives value of internal resistance resistance बस इतना सी बात आपको लिखनी है, ठीक है। तो ग्राफ इंपॉर्टेंट है, ये आपको यहाँ पे बताना है कि एक्चुअल में E वर्सेस V या V वर्सेस I ग्राफ इस तरीके से बनाया जाता है जिसमें आपको इंटरनल रेजिस्टेंस शो करनी होती है। ये हो गया, आगे हम बढ़ जाएंगे, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपका होमवर्क होगा, इसका आंसर आपको निकाल के बताना है मुझे। किरचॉफ लॉ 2014 में पूछा गया, क्योंकि मैं आपको एक करवा चुका हूं क्वेश्चन, तो ये आपका होमवर्क है। होमवर्क का आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में चाहिए। सोचो कि आपके इस साल ये क्वेश्चन आ जाए तो आप कैसे करेंगे, कर लेंगे उम्मीद करता हूं। होमवर्क का आंसर जरूर से दे के दे, देना मुझे, चेक करूंगा। अच्छा देखो, ये क्वेश्चन आपका 2017 में पूछा गया, 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है। अभी इस क्वेश्चन को हमें कैसे करना है, इसमें देखो क्या सॉल्व करना है, आप पहले ये देख लो क्या सॉल्व करना है। ये देखो इस क्वेश्चन में बताया जा रहा है कि the current is drawn from a cell, एक सेल जिसका ईएमएफ ई है और इंटरनल रेजिस्टेंस आर है, इस सेल से करंट लिया जा रहा है और इसमें कई सारी रेजिस्टेंसेस लगी हुए हैं, each of resistance small r। भाई सभी की जो वैल्यू है वो क्या है, स्मॉल आर है, सभी रेजिस्टेंसेस की वैल्यू स्मॉल आर है। Find the obtain expression for current drawn from the cell. ठीक, आपको क्या निकालना है भाई, सेल से कितना करंट निकाला जा रहा है और पावर कंज्यूम। देखो सिंपल सी बात है, करंट कितना निकाला जाएगा, V is equal to I into R। R मतलब जो नेट रेजिस्टेंस है आपकी इस पूरे कॉम्बिनेशन की। तो सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, अगर करंट निकालना है तो I is equal to total potential difference upon net resistance करूंगा। अब भाई साहब आप ये देखो कि इस क्वेश्चन में अगर मैं सीरीज एंड पैरेलल का जो रूल लगाऊंगा ना तो बहुत दिक्कत वाली बात हो जाएगी, क्योंकि मुझे समझ में नहीं आएगा सीरीज और पैरेलल कैसे है। मैं चाहूँ कि किरचॉफ लॉ लगा लूं तो और दिक्कत हो जाएगी। तो अभी क्या करेंगे ना अपन, क्योंकि बड़ा सा हो जाएगा, तो अभी मैं आपको बता रहा हूं कि कैसे कैसे ये होगा। करंट यहां से गया, फिर यहाँ बट गया, फिर यहाँ बट गया। तो मैं आपको इसको बता रहा हूं कि जब हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो ये कुछ ऐसा हो जाता है। जब हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो ऊपर वाली रेजिस्टेंस क्या है, ये देख रहे हो, ये ऊपर वाली रेजिस्टेंस को मैं नाम दिया आर। अब ये दोनों जो रेजिस्टेंसेस है ना, ये दोनों पैरेलल में है, नीचे तो है ही लेकिन साथ साथ ये पैरेलल में है, तो ये ऐसे हो गया आर आर। ये दोनों रेजिस्टेंसेस ये दोनों पैरेलल में है, ये दोनों पैरेलल में है। इसके बाद यहां से ये नीचे की साइड आए अपन, नीचे की साइड आ गए तो करंट जो है ये नीचे एक रेजिस्टेंस लगी हुई है। कभी भी ऐसा क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन के जो पैटर्न होते हैं एकदम सेम पूछे जाते हैं। बस ऐसा क्वेश्चन आ गया, ये सेल है जिसका ईएमएफ ई है, इंटरनल रेजिस्टेंस आर है, बस ये आपको बताना है। नाउ इंटरनल रेजिस्टेंस हालांकि शो नहीं करी है, बट देखिए जरा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मैं आपको बता दूं इस सर्किट की यहां पर नेट रेजिस्टेंस कितनी होगी। देखो अगर मैं इस ऊपर वाले कॉम्बिनेशन की बात करूं, फिलहाल के लिए इसको अगर मैं छोड़ दूं तो ऊपर की रेजिस्टेंस हो गई आर, इन दोनों, ये दोनों पैरेलल में है, ये हो गई आर बाई टू और ये वाली भी हो गई आर बाई टू, ठीक, और नीचे ये चल रही है ये है आर, तो देखो ये चल रही है आर, आर, ये ऊपर वाली R, R by two, R by two series में, तो ये भी हो गई दोनों जोड़ के आर, और ये भी हो गई दोनों जोड़ के आर। तो यहां पर इन तीनों को अगर हम सॉल्व करेंगे तो ये रेजिस्टेंस मिल जाएगी that is R by three. इन तीनों को सॉल्व करने के बाद रेजिस्टेंस कितनी आ गई, आर बाय थ्री। अच्छा, एक रेजिस्टेंस इसमें भी लगी है जिसकी बात करी हुई है इंटरनल रेजिस्टेंस की। अब जो सारा करंट होगा, ये सारा करंट जितना भी इन सब में से जाएगा वो इस इस अकेली रेजिस्टेंस से पास होगा, यानी कि ये वाली रेजिस्टेंस भी कैसी है, इनके सीरीज में है, तो सीरीज में रेजिस्टेंस हो जाती है ऐड, तो ये हो जाएगा थ्री आर प्लस आर, तो फोर आर बाय थ्री, इसकी ये हो गई नेट रेजिस्टेंस, नेट रेजिस्टेंस हो गई इसकी नेट रेजिस्टेंस। बच्चे इसको छोड़ देते हैं, बस इसको ध्यान नहीं दे पाते, ठीक। तो ये हो गई net resistance four R by three. अभी करंट निकालना है तो करंट के लिए फॉर्मूला क्या है, करंट निकालना है, क्या निकालना है, current drawn from the cell. तो करंट निकालना है तो करंट का फॉर्मूला होता है potential difference upon total resistance या net EMF upon total resistance. अब टोटल रेजिस्टेंस क्या है, फोर आर बाय थ्री, ऊपर जाएगा तो थ्री बाय फोर आर बचेगा, ये हो गया। इसके बाद क्या है, इसके बाद आपको निकालना है power consumed in the network. तो पावर का फॉर्मूला क्या है, बी स्क्वायर, अच्छा पावर का फॉर्मूला क्या है, I square into R, I square into R, R क्या है, नेट रेजिस्टेंस जो है, पावर का फॉर्मूला ये बी ऑप्शन में दिया हुआ है। आई स्क्वायर कितना हो जाएगा, nine E square upon four I square करेंगे ना, आई स्क्वायर, आई स्क्वायर करो कितना हो जाएगा, nine E square upon four R into net resistance, into net resistance. तो नेट रेजिस्टेंस कितनी निकाली है, फोर आर बाय थ्री। तो पावर जो कंज्यूम होगी इसमें वो हो जाएगी three E square, three E square. अब ई की वैल्यू, और ये आंसर आएगा वॉट में। अब ई की वैल्यू नहीं दी इसलिए अपन इसको ऐसे ही छोड़ देंगे, ई की वैल्यू दे देते तो वॉट में हम जो है फिगर्स में आंसर मिल जाता है इसका, ठीक। उम्मीद करूंगा हमने फर्स्ट चैप्टर और सेकंड चैप्टर को मिला के करीब 40 से ज्यादा क्वेश्चन कर लिए होंगे, तो आपकी अच्छे से जो है प्रैक्टिस हो गई होगी। अभी हम आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे जिसमें हम मैग्नेटिज्म एंड मैटर नहीं, मूविंग चार्जेस एंड क्या नाम है उस चैप्टर का, मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म के क्वेश्चंस कर रहे होंगे। और सभी PYQ सीरीज को आप फॉलो करो। कमेंट सेक्शन में आपका इंतजार कर रहा हूं मैं, तो जरूर से मुझे कमेंट सेक्शन बताना, हाँ सर जल्दी से जो है नया चैप्टर लेकर के आओ, मुझे भी अच्छा लगता है कि हाँ भाई कोई तो इंतजार कर रहा होगा इसका। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए घबराएं ना, बस मेरे साथ प्रैक्टिस करते रहें और घर पे खूब पढ़ें। Thank you so much guys, thanks a lot, see you again in the next video. Thank you, thank you.